हेलो एवरीवन, मैं अमित वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Carbo Chemistry क्लासेस में। तो कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास।
हेलो एवरीवन, मैं अमित वर्मा। तो देखिए, आज हम जो एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, इस लेक्चर सीरीज में हम क्या करेंगे, जो असिस्टेंट प्रोफेसर्स के स्टेट गवर्नमेंट में एग्जाम्स होते हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट में जो एग्जाम्स होते हैं, उनके हम कुछ पेपर सॉल्व करेंगे जो कि Chemistry बेस्ड होंगे। और इनमें हम कुछ पेपर ऐसे सॉल्व करेंगे क्योंकि कुछ बच्चों ने डिमांड किया है कि सर ये असिस्टेंट प्रोफेसर्स का होता है, उसका पेपर पैटर्न कैसा होता है, उसका सिलेबस कैसा होता है, उसमें क्वेश्चंस किस तरह के पूछे जाते हैं। तो कुछ पेपर हम सॉल्व करेंगे। तो जो नए बच्चे हैं, जो नए बच्चे NET क्वालिफाई या पीएचडी करके वो जाके असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम्स में बैठे हैं, तो उनको एक आइडिया मिल जाएगी और साथ में क्या हो जाएंगे, एक पेपर सॉल्व भी हो जाएगा। तो देखिए, हम आज से जो लेक्चर सीरीज स्टार्ट करेंगे, ये हमारा अभी एक लेटेस्ट एग्जाम हुआ था छत्तीसगढ़ में असिस्टेंट प्रोफेसर का, जहां पे ये देखा गया कि वहां पे एक हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे गए थे। मैं आपको पेपर को बता देता हूं, हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे गए थे, जहां पे एक क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का था। कितने मार्क्स का था? टोटल टू मार्क्स का। टू हंड्रेड का Chemistry का पेपर था। किसका? Chemistry का। और जीएस का दूसरा था, तो जीएस का हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हंड्रेड क्वेश्चन था, जिसमें से आपके organic, inorganic and physical chemistry का जो रेशियो होता है वो आपका जो ऑर्गेनिक क्वेश्चन थे वो 33 क्वेश्चंस पूछे गए थे। कितने पूछे गए थे? 33 तो 34, और बाकी में क्या था? इनऑर्गेनिक और फिजिकल। तो आज जो हम कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे वो हमारे ऑर्गेनिक Chemistry के ऊपर बेस्ड होंगी। और इसमें जो निगेटिव मार्किंग थी, निगेटिव मार्किंग वो आपकी one by third negative marking थी। और क्वेश्चन थे आपके हंड्रेड, आपको वन ट्वेंटी मिनट्स का यानी आपको टू आवर्स का समय मिला था। तो क्या होना चाहिए, कोई भी आपका एग्जाम होता है उसमें आपके क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, टाइम कम होता है, तो आपको बहुत ही अच्छा नॉलेज होना चाहिए और एग्जाम्पल सॉल्व करने की या क्वेश्चन सॉल्व करने की आपकी प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। तो आज जो हम स्टार्ट करेंगे ये इंट्रोडक्शन वीडियो होगा, जिसमें हम आपकी दो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम आपको ऑर्गेनिक Chemistry का, इनऑर्गेनिक Chemistry का, फिर फिजिकल Chemistry का क्या करेंगे, हम आपको सॉल्यूशंस देते रहेंगे। तो देखिए, जैसे कि हमने यहाँ पे क्वेश्चन लिख रखा है, ये क्वेश्चन हमारा एक पूछा गया था एक उसी पेपर में, तो आइए इसको हम डिस्कस करते हैं। तो जो नए बच्चे होंगे काफ़ी हेल्पफुल होगा, जिन लोगों ने पेपर दिया है मे बी उन लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो। लेकिन जो नए बच्चे हैं, जो अभी जस्ट NET क्वालिफाई किए हैं, फर्स्ट टाइम अपीयर होने जा रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर्स के एग्जाम्स में, उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो क्वेश्चन ये है कि इसमें कैसे दे दिया गया है और आपको पूछा गया है कि ये आपके ऑप्शन है। क्वेश्चन ये दे दिया गया है कि एक कंपाउंड आपका एक्स है, कंपाउंड क्या है आपका, एक एक्स है जिसका इन्होंने मॉलिक्यूलर फार्मूला दे दिया है C seven H seven N O two. ये कंपाउंड एक्स है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला ये दे दिया गया है। फिर बोला गया है कि it undergoes reduction to give compound Y, ये दे दिया, कहाँ गया ये, इसका रिडक्शन हुआ to give compound Y, इसका जब molecular formula C seven H nine N है, ठीक। फिर क्या हुआ, जो ये कंपाउंड वाई है ये फर्दर गया डाइजोटाइजेशन, इसका फर्दर डाइजोटाइजेशन हुआ, हमेशा लिख लीजिए इक्वेशन, डाइजोटाइजेशन हुआ। डाइजोटाइजेशन होने के बाद और फिर followed by diazotization plus CuCN से जब इसको हमने ट्रीट किया, एक ही में पहले हमने डाइजोटाइजेशन किया, फिर CuCN किया, फिर एक कंपाउंड हमारा बना कंपाउंड Z, जिसका फार्मूला है C eight H seven N, C eight H seven N. ये आपका कंपाउंड क्या है, आपका Z है, ठीक। फिर क्या हुआ, फिर इस कंपाउंड को जब हमने हाइड्रोलाइज किया, क्या किया, हाइड्रोलिसिस किया, हाइड्रोलिसिस किया और hydrolysis Z followed by oxidation, hydrolysis किया, फिर क्या किया हमने साथ में ऑक्सीडेशन किया, दो स्टेप साथ में किए, दो स्टेप जब साथ में किए तो क्या हुआ, हमारा जो कंपाउंड बना, एक कंपाउंड क्या बना, कंपाउंड P बना, कंपाउंड P बना, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, C eight H six O four, ठीक, C eight H six O four. फिर ये बोला गया कि जो कंपाउंड P है gives only one mono substituted product. ये आपका कोई भी रिएक्शन होती है, ये कोई जो फर्दर रिएक्शन होती है तो ये एक मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाता है। क्या बनाता है, mono substituted product, mono substituted product बनाता है। फिर पूछ लिया गया है कि आपका प्रोडक्ट्स वाई, प्रोडक्ट्स वाई और प्रोडक्ट पी को पूछ लिया गया कि उनके स्ट्रक्चर्स क्या हैं, उन कंपाउंड्स के नाम क्या हैं। पहला ऑप्शन है paranitrotoluene, paramethyl aniline, paramethyl aniline, terephthalic acid, paranitrotoluene, benzoic acid, paramethyl aniline and benzoic acid. देखिए क्वेश्चन बहुत ही इजी था, बस केवल आपको सीक्वेंशियल स्टेप्स आपको फॉलो करने थे, आपका एग्जाम आपका तुरंत सॉल्व हो जाता है एग्जाम्पल ये। तो देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, ये आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम रब करने जा रहे हैं, ये इक्वेशन क्या करेंगे हम लिखे रहेंगे क्योंकि सॉल्व करने के लिए, ठीक है।
देखिए बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल था, टू मार्क्स का था, और ये मान लीजिए आपको बस एक मिनट का टाइम मिलता है, क्योंकि आपको वहाँ मार्क भी करना होता है। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपके पास केवल एक मिनट, मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको पैंसठ सेकेंड आपको मिल सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो ध्यान से देखिए, इन्होंने बोला है कि कंपाउंड आपका C seven H seven N O two है। तो क्या है, आपने जितने भी एग्जाम्पल लिए, अब हम इस इसको सॉल्व करते हैं। देखिए C seven H seven N O two है, जब ऐसे क्वेश्चन कभी सॉल्व करते हैं तो इसमें क्या करेंगे हम, पहले हम क्या करेंगे, देखिए सी सेवन एच सेवन, इसका मतलब यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपका क्या है, एक बेंजीन रिंग हो सकती है। क्या हो सकती है, एक बेंजीन रिंग हो सकती है, क्योंकि जितने भी ऑप्शन दिए थे सभी में बेंजीन रिंग थी, एक उससे ट्रिक निकाल सकते हैं। ठीक, फिर क्या हुआ, इन्होंने बोला कि आपका एक कोई कंपाउंड है, कोई भी एक कंपाउंड ले लिया, मान लीजिए हमने ये ले लिया, ठीक, ये हमारा देखिए फार्मूला फॉलो कर रहा है C seven H seven N O two X. ये आपका कुछ भी हो सकता है, ये आपका ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये मेटा सब्सटीट्यूटेड और पैरा सब्सटीट्यूटेड क्यों नहीं है। देखो फिर क्या हुआ, इसका जब हमने रिडक्शन किया, कोई भी रीजेंट हमने इसका जब रिडक्शन किया तो क्या बना, जब रिडक्शन होगा तो जो ये NO2 group है, ये NO2 group आपका रिड्यूस हो जाएगा NH2 में। ये जब NH2 में रिड्यूस हो जाएगा तो इसका फार्मूला देखिए सी सिक्स सेवन एच चार तीन सात दो नौ एन एन। देखिए ये उस जनरल फार्मूले को क्या कर रहा है, ये फॉलो कर रहा है। तो अब बहुत से बच्चों के क्वेश्चन में उठ रहा होगा कि सर आपने बेंजीन ही क्यों बनाई है, बेंजीन ही क्यों बनाई है। तो अगर हम इसकी बात करें तो क्या करते हैं हम लोग, इसका डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस भी निकाल सकते हैं। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस के बाद देखेंगे कि जो हमारा ये आपका कंपाउंड है इस तरह का। फिर क्या किया गया, इस कंपाउंड को क्या किया गया, डाइजोटाइज किया गया। पहले हम पहले इसको क्या करेंगे, डाइजो डाइजोटाइजेशन करेंगे। जब डाइजोटाइजेशन करेंगे किसके प्रेजेंस में होता है, NaNO2 plus HCl। तो ये जो नाइट्रो ग्रुप होता है, एमीन ग्रुप होता है, ये N2 plus और Cl minus में चेंज हो जाएगा और हमारा यहाँ पे एक मिथाइल रहेगा। फिर क्या होगा, जब इसी को हमने फर्दर ट्रीट कर दिया CuCN से, तो ये न्यूक्लियोफाइल प्लस ये, तो यहाँ से ये एरोमेटिक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देगा और यहाँ से क्या निकल जाएगा, CuCl minus N two और आपका यहाँ पे CN, ये आपका वैलिड हो जाएगा, CN आपका रिएक्शन में अटैच हो जाएगा। ठीक, ये कंपाउंड जो हमारा है ये आपका एक जेड कंपाउंड है। इसका molecular formula C eight six एच चार तीन सात और N, C eight H seven N हो गया। फिर क्या बोला गया, मैं अब देखो इतना मैं रब कर रहा हूँ, यहाँ से मैं इसको रब कर रहा हूँ, यहाँ से इतना हमारा काम हो गया है, ठीक। अब क्या हुआ, अब इस कंपाउंड को जब हमने क्या किया, फर्दर हाइड्रोलिसिस किया। पहले क्या किया, हाइड्रोलिसिस किया। जब हाइड्रोलिसिस किया तो पता है हमारा जो सी एन ग्रुप होता है किसमें चेंज हो जाता है, एक एसिड में, फिर एसिड में चेंज हो गया। फिर इसी कंपाउंड का जब हमने ऑक्सीडेशन किया, देखिए उसमें लिखा था फॉलोड बाय ऑक्सीडेशन, ये वाला स्टेप, आज जब ऑक्सीडेशन किया तो जो ये सी एच थ्री ग्रुप है, ये पता है जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं, कोई भी के एम एन फोर ले लें, कुछ भी ले लें, तो ये आपका किस में चेंज हो जाता है, आपका सी ओ एच में, ये भी आपका एसिड में चेंज हो जाता है। तो देखिए इसका molecular formula C eight H six O four, ठीक, ओ फोर, यही हमारा कंपाउंड क्या है, एक प्रोडक्ट पी है, ठीक। इस तरह से हमने स्टार्ट किया। हमको एग्जाम में बहुत तरीके से आपको सॉल्व करना पड़ेगा, लेकिन जो आपको ऑप्शंस दिए हुए थे वो आपके ज़्यादातर पैरा सब्स्टिट्यूटेड दिए थे, इसलिए हमने यहाँ से इसको पैरा सब्स्टिट्यूटेड से स्टार्ट किया। मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा कि कैसे स्टार्ट करते हैं। देखो अब जो ये कंपाउंड बना है, ये कंपाउंड देखिए, फिर इस पर कोई हम रिएक्शन लगाते हैं, कोई भी रिएक्शन लगाते हैं, कोई भी रिएक्शन लगाएं तो वो क्या देता है, ओनली मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट। तो इस कंपाउंड को देखिए, इस कंपाउंड को देखिए, ये कंपाउंड कैसा है, बिल्कुल प्लेनर मॉलिक्यूल है। ये भी ए पोजीशन है, ये भी ए पोजीशन है, ये भी क्या हो जाएगी, बिल्कुल सेम हो, ये पोजीशन क्या हो जाएगी, बिल्कुल सेम हो जाएगी। मान लीजिए हम इसके ऊपर कोई भी आपका इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेंगे, कोई भी रिएक्शन लगा दें तो क्या होगा, वो चाहे यहाँ पे लगे, चाहे यहाँ पे लगे, चाहे इस पोजीशन पे, चाहे इस पोजीशन पे, चाहे इस पोजीशन पे, वो हमेशा मोनो सब्स्टिट्यूटेड ही होगा, क्योंकि चार चारों पोजीशन कैसी है, इक्विवेलेंट पोजीशन है। इसका मतलब जो ये कंपाउंड है ये हमारे उस कंपाउंड को फॉलो कर रहा है। तो उन्होंने पूछा था जो हमारा प्रोडक्ट वाई क्या है, ये हमारा क्या है, एक वाई और पी पूछा था। तो वाई और पी का बात करें तो नाम लिखा हुआ था, इसका नाम क्या है, पैरामिथाइल एनिलीन, एंड इसका नाम होता है, सॉरी इस कंपाउंड का नाम होता है टरथैलिक एसिड। क्या, टरथैलिक एसिड। इस तरह से आपको क्वेश्चन करना था। तो इसका जो कोई एक ऑप्शन जो उसमें लिखा हुआ था, I think वो सेकेंड ऑप्शन था, है ना, वो आपका करेक्ट ऑप्शन था। तो इस तरह से आप चल सकते हैं। मान लीजिए अगर आपको मेटा, अगर आप मेटा से स्टार्ट करते, जब आप मेटा से स्टार्ट करते तो क्या हो जाता, एक पोजीशन ये डिफरेंट हो जाती, ये भी डिफरेंट, ये भी डिफरेंट, तो जो यहाँ लास्ट में बनता उसके मोनो सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट ना बनते, क्या मोनो सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट ना बनते, उसके बहुत सारे मोनो सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट बनते। अगर आप यहाँ पे आर्थो लेके चलते तो आर्थो की भी पोजीशंस क्या हो जाती, ये डिफरेंट हो जाती, ये डिफरेंट, ये डिफरेंट, तो क्या हो जाता, ये भी आपके मोनो सब्सटीट्यूटेड ना बनाते हैं। केवल जब कभी भी मोनो सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट बना ली, बना ले तो ट्रिक आपको ये याद रखना कि पैरा जो प्रोडक्ट होता है, पैरा प्रोडक्ट वो आपका सिमेट्रिकल होता है। देखिए ये सिमेट्रिकल है, वो हमेशा मोनो सब्सटीट्यूटेड बनाएगा अगर ये दोनों ग्रुप क्या हैं, सेम है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन तो आपका आ गया para methyl aniline and terephthalic acid. बहुत ही इजी था क्योंकि आपके जितने भी ऑप्शंस दिए हुए थे वो पैरा के ही दिए थे और सभी में उन्होंने क्या किया, नाइट्रो ग्रुप आपका लगा दिया था, नाइट्रो ग्रुप लगा दिया था। अब देखो मैं आपको एक चीज और बताता हूं कि इन क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए इसको। अब इन क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करें, कैसे हम सॉल्व करें, उनको क्या करना होता है, बहुत ही आसान तरीका होता है। इन कंपाउंड्स का क्या करिए, मान लीजिए जो भी मॉलिक्यूलर फार्मूला दिया हो तो उसका क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले, क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले जो भी दिया हो उसका डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकाल लीजिए। क्या निकाल लीजिए, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस। ये आप जब आप डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकाल लेंगे, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकाल लेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपका जो स्टार्टिंग स्ट्रक्चर होगा वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आप वहां पे बहुत हीट एंड ट्रायल लगा सकते हैं कि डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकाल लिया। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस का मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स हमारे कंपाउंड्स में कितने। आप जब पाई बॉन्ड निकाल लेंगे तो एक आइडिया लग जाएगी कि हमारा स्ट्रक्चर यही होगा, लेकिन ज़्यादा जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास टाइम है, आप क्वेश्चंस को बहुत श्योर करना चाहते हैं कि हमारी जो स्टार्टिंग है, आपको स्टार्टिंग बिल्कुल सही बनानी है। अगर आपने स्टार्टिंग सही बना ली फिर आपका सारा सही हो जाएगा। तो आप स्टार्टिंग का क्या करिए, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकाल लीजिए। बाकी अगर आपको हर मॉलिक्यूल पे चेक करना है तब भी चेक कर सकते हैं, इतना वो ज़्यादा वेरी नहीं करेगा। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकाल लीजिएगा। जिन लोगों को डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकालना नहीं आता है तो मैं क्या करूंगा, वो अगर जिनको चाहिए तो बता देंगे, मैं अलग से उसका वीडियो बना दूंगा। तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस आप लोग जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो ट्रिक क्या है, हमेशा डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस निकालिए, फिर क्वेश्चंस के अकॉर्डिंगली, क्वेश्चंस के अकॉर्डिंगली आपने इसको स्टार्ट किया और फिर आपका आंसर आ गया। अगर मान लीजिए इसमें मेटा दे दिया जाता, पैरा दे दिया जाता है ना, ऑर्थो दे दिया जाता, तब आपके क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी हो जाता है, या उसके ऑप्शंस क्या हो जाते हैं, थोड़े ट्रिक हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे उन्होंने केवल पैरा का दिया था, इसलिए क्वेश्चन थोड़ा इजी था और जल्दी भी हो गया। तो नोट कर लीजिए इसको अच्छे से। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस जरूर चेक करिए, हर मॉलिक्यूल का डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस जरूर चेक करिए। देखिए जो ये नेक्स्ट प्रॉब्लम है ये तो बहुत ही इजी प्रॉब्लम थी। ये इजी प्रॉब्लम इसलिए थी कि जब इन्होंने ये क्या कंपाउंड दिया है, इन्होंने एसिटिक एसिड लिया है, क्या लिया है, एसिटिक एसिड लिया है। इन्होंने जब बोला है कि हम इस एसिटिक एसिड को जब हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के प्रेजेंस में ट्रीट करते हैं, कंपाउंड हमारा कैल्शियम एसीटेट बनता है, और फिर उसको जब हम फर्दर हीट करते हैं तो एक कंपाउंड एक्स बनता है। फिर वो फर्दर है जब उसको हम हाइड्रोक्सिल एमीन से, इस कंपाउंड का नाम क्या है, हाइड्रोक्सिल एमीन, हाइड्रोक्सिल एमीन जब इसको ट्रीट करते हैं तो कंपाउंड वाई बनता है। तो हमें बताना था एक्स और वाई जो रिएक्शन में बन रहे थे, रिएक्शन सीक्वेंस में बन रहे थे, उनका स्ट्रक्चर क्या होगा, वो हमारे ये कुछ ऑप्शंस दिए हुए थे। ठीक है, ये क्वेश्चन मैं बता दूं इजी इसलिए हो गया था क्योंकि उन्होंने कैल्शियम एसीटेट बना के दे दिया था। अगर वो कैल्शियम एसीटेट ना बना पड़ते तो आपको थोड़ा सोचना पड़ता कि कैल्शियम एसीटेट हम कैसे बनाते हैं। ज़्यादातर लोग बना लेते हैं, लेकिन उन्होंने आसान और कर दिया क्योंकि आपके पास टाइम कम होता है। देखो बस आपको नॉलेज होना चाहिए, जब हम एसिटिक एसिड को हमेशा हीट करते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से तो कैल्शियम एसीटेट बनता है। ठीक, अब जब हम इस कैल्शियम एसीटेट को जब हीट करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम कभी भी इसको हम सॉल्व कर रहे हैं, कैल्शियम एसीटेट का स्ट्रक्चर क्या होगा, C H three C O, ठीक, यहाँ पे कैल्शियम, ये ऐसे, यही तो है हमारा कैल्शियम एसीटेट। जब हम भी कभी भी कैल्शियम एसीटेट को हीट करते हैं, ध्यान से देखिए, ठीक, जब हम कभी भी कैल्शियम एसीटेट को हीट करते हैं तो हमेशा कैल्शियम कार्बोनेट निकलता है। क्या निकलेगा, कैल्शियम कार्बोनेट निकलेगा। वो कैसे निकलेगा, ध्यान से देखिए, यहां से क्या करिए, इसको देखिए सी ए सी ओ थ्री आपस में अरेंज होके कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता है और साथ में कुछ नहीं होता है। ये C H three C O moiety ऐसे ही रहती है। ये बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है। और ये सी एच थ्री मोइटी, ये कोई भी सी एच थ्री मोइटी आपके यहाँ पे आके अटैच हो जाती है। तो देखिए क्या बन गया, एक एसीटोन बन गया। तो क्या करना है, हमारा यही तो एक्स है, हमारा यही एक्स है। तो जब भी कभी भी कैल्शियम एसीटेट को हीट करते हैं तो आप हमेशा कैल्शियम कार्बोनेट निकाल दीजिए, कैल्शियम निकालिए और ये सी ओ टू और एक ये ऑक्सीजन ले लीजिए, बाकी एल्काइल ग्रुप को क्या करिए ऐसे जोड़ दीजिए। तो ट्रिक के आधार पे आपको क्या कैसे करना है, मान लीजिए आपको कोई भी ऐसे दे दिया जाए, ये कैल्शियम दे दिया जाए और ऐसे आर, तो फिर कुछ नहीं करना है, ये आर मोइटी इसको दे दीजिए और इसको ऐसे निकाल दीजिए। ठीक, देखिए है ना, ये आर, तो ये आर सी ओ ओ आर बन जाएगा। चलिए समझने के लिए इसको हमने क्या किया, चलिए ये आर ले लिया और प्लस कैल्शियम, हमेशा कैल्शियम कार्बोनेट आपको निकालना है। हमेशा प्रोडक्ट क्या होता है, कीटोन होगा। अगर आपका ये आर अगर एल्काइल है तो कीटोन, नहीं तो आपका एल्डिहाइड। तो हमें ऑप्शन इसमें एलिमिनेट करने हैं, हमारा एक्स मिल गया, तो ये भी हो सकता है, ये भी, ये नहीं होगा क्योंकि दोनों में क्या है, ये देखिए दोनों, ये कैसा है, ये एक ईस्टर है, ये क्या है, देखिए ऐसे तो होगा, ये एक ईस्टर है, इसलिए हमने यहाँ पे दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, हमें एक्स पता चल गया। ठीक, अब जब हमें एक्स पता चल गया, नोट कर लीजिएगा कि जब heating of calcium salt of acid acetate, ठीक है, तो हमेशा कीटोन बनता है और calcium carbonate as a by product निकलता है। ठीक है, जो नए लोग हैं वो लिख ले। फिर क्या होगा, अब क्या होगा, जब हम कभी भी एसीटोन को या कीटोन को जब हम हाइड्रोक्सिल एमीन से ट्रीट करते हैं, हाइड्रोक्सिल एमीन से ट्रीट करते हैं तो क्या बनता है, ये यहां से देखिए, अभी देखिए ध्यान से, N minus minus H two निकल जाता है, क्या निकल जाता है, एच टू निकल जाता है, और आपका product C H three C O N O H, ये आपका सी एच थ्री बन जाता है। ये बनता है आपका एक ऑक्साइम बनता है। जब कभी भी कीटोन या एल्डिहाइड को हम हाइड्रोक्सिल एमीन की प्रेजेंस में ट्रीट करते हैं तब क्या बनता है, हमेशा आपका ऑक्साइम बनता है। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा क्या होगा, बी। यहाँ पे देखिए उन्होंने एमाइड बनाया है, तो करेक्ट ऑप्शन आपका बी है। ठीक, ये आपका एक Chemistry है जहाँ से हमने वाटर निकाल दिया, लेकिन अब हमें इसकी मैकेनिज्म भी पता होना चाहिए। देखिए कोई वीडियो है हमें सॉल्व करने का मतलब ये नहीं कि हमको आपको आंसर बता दिया। तो क्या करना है, कुछ लोगों को जो हाइड्रोक्सिल एमीन बनाना नहीं आता है, हाइड्रोक्सिल एमीन से ऑक्साइम बनाना नहीं आता है, तो उनके लिए मैं उनको मैकेनिज्म देने जा रहा हूँ। बाकी आप इसको नोट डाउन कर लीजिए कि करेक्ट आंसर आपका बी है। तो अब हम क्या बताएंगे, इसी में बता देंगे आपका एक हाइड्रोक्स ऑक्साइम बनाने का मेथड और उसकी मैकेनिज्म बता देंगे, तो वो कैसे होगा, हम इसी एग्जाम्पल पे ही बताएंगे क्योंकि आपका क्वेश्चन में पूछा गया था। तो क्या करना है, जब कभी भी आपको कोई भी कीटोन दिया हो, देखिए आपको यहाँ पे कीटोन क्या दिया हुआ है आपका ये, और हाइड्रोक्सिल एमीन जो होता है है ना, वो क्लोराइड के फॉर्म में आता है, उसमें हमेशा एसिड होता है। ठीक, एसिड होता है तो वो H plus जो होता है तो क्या होगा, इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइम हेडिंग डाल लीजिएगा। ठीक, इस तरह से सब कुछ सीखना है आपको, क्वेश्चन भी पता चल जाएगा और उसमें जो मैकेनिज्म इन्वॉल्व होती है वो भी हो जाएगी। ये ये प्रोटोनेटेड फॉर्म हो गया। अब हमारा हाइड्रोक्सिल एमीन आएगा, क्या आएगा, हाइड्रोक्सिल एमीन। देखिए अब हाइड्रोक्सिल एमीन में ऑक्सीजन के पास, नाइट्रोजन के नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर, इसके पास भी लोन पेयर। अब इसमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कौन देगा, देखिए नाइट्रोजन आपका लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इसलिए ही इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, डोनेट करेगा, ऑक्सीजन नहीं करेगा। ये आपके पीछे कॉन्सेप्ट होता है ऑक्साइम बनाने का। जब हमने ऑक्साइम का कॉन्सेप्ट बनाया तो सी एच थ्री हो गया, ये सी हो गया, ये becomes O H, it becomes C H three और here H H, nitrogen becomes positive charge and O H, ठीक। अब क्या होगा, अब अगले स्टेप में ध्यान से देखिए, अगले स्टेप में क्या होगा, ये नेगेटिव चार्ज है, यहाँ से ये H प्लस ऐसे आएगा और ये H प्लस इसके पास चला जाएगा, इंट्रामोलिकुलर O H H का ट्रांसफ़र होगा और यहाँ पे आपका ये मिथाइल और यहाँ पे N, देखिए H, ये OH, ये न्यूट्रल हो जाएगा। अब क्या होगा, देखिए ये जो O H O H two में क्यों चेंज हुआ, क्योंकि रिएक्शन से निकलना है और ओ एच टू हमारा एक अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, तो ये यहाँ से निकला, ध्यान से देखिए ये निकला in the form of water. इसके पास क्या है, lone pair of electron, lone pair of electron इसको पुश बैक करेंगे, वाटर यहाँ से निकल जाएगा, तो क्या हो जाएगा, C H three C double bond N O H, यहाँ पे कैसा होगा एच, ये क्या हो गया plus, it has already one C H three. अब देखिए ध्यान से, यहाँ से माइनस एच प्लस निकल जाएगा क्योंकि नाइट्रोजन कैसा है, पॉजिटिव चार्ज, वो न्यूट्रलाइज होना चाहेगा। तो देखिए C H three C C H three, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं एन ओ एच, यही हमारा क्या है ऑक्साइम। ये ऑक्साइम बनाने का एक मेथड होता है, तो आपको ये भी पता चल गया, आंसर पता चल गया कुछ सोल्यूशन, और जो ऑक्साइम बनाने की विधि होती है, आपको मैकेनिज्म होती है कैसे वो बनता है, वो भी पता चल गया। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने क्या किया, दो क्वेश्चन सॉल्व किए, ये इंट्रोडक्टरी वीडियो था। हम जो अगले वीडियोज लाएंगे उसमें हम आपको मैक्सिमम फाइव प्रॉब्लम्स करवाएंगे, तो आपका क्या हो जाएगा, दस बीस वीडियो जब आपको ऐसे करवा देंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस होंगे, और वो क्वेश्चंस जितने भी आपके असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम्स में पूछे गए हैं वो उस तरह के होंगे। आज के वीडियो के लिए मैं इतना ही स्टॉप करता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद फिर हम जो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे उसमें मैं आपको हर वीडियो में मैं आपको पांच प्रॉब्लम करवाऊंगा। पांच प्रॉब्लम करवाने के बाद आपको एक कुछ दिन के बाद आपके पास एक अच्छा लेक्चर सीरीज हो जाएगा, जहाँ पे हम देख सकेंगे कि कैसा पैटर्न पूछा जाता है। तो नोट डाउन कर लीजिए, इसका करेक्ट ऑप्शन ये था, ठीक है। अगर आपको चैनल पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को क्या करिए, सब्सक्राइब करिए। Okay, thank you.